नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे YouTube चैनल में। तो अब हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं क्लास सेवन्थ मैथमेटिक्स का चैप्टर नंबर टू, जिसका नाम क्या है बच्चों? Multiplication and division of integers. यानी कि ये लेसन में हमको एक्चुअल में क्या सीखना है, तो जो आपके इंटीजर्स होते हैं ना, इंटीजर्स मतलब क्या, देखो उसमें निगेटिव नंबर्स भी आते हैं, ज़ीरो भी आता है और पॉजिटिव नंबर्स भी आते हैं। आप लोगों ने सीखा होगा क्लास सिक्स में नंबर्स के बारे में। इंटीजर मतलब क्या होता है बच्चों, देखो इसके अंदर ना निगेटिव नंबर्स भी आते हैं, जैसे कि minus three, minus two, minus one, फिर उसके बाद ज़ीरो भी आता है और उसके बाद one, two, three, four, five, six, ठीक है, इसके आगे नंबर्स जाते जाएँगे। समझ में आया? तो ये सभी आपके क्या होते हैं, इंटीजर्स होते हैं। ओके, तो ये लेसन के अंदर हम क्या सीखेंगे, ये जो इंटीजर्स है ना, इनका multiplication हम लोग सीखने वाले हैं और डिवीज़न हम सीखने वाले हैं। ठीक है, तो multiplication और डिवीज़न कैसे करना है मैं आपको सिखाऊँगी, चिंता बिल्कुल भी ना करना। तो आपको सबसे पहले तो ये बता दूँ कि ये जो आपका लेसन है ना, इसमें दो practice सेट्स दिए गए हैं। पहला तो practice set एट है, दूसरा है practice set नाइन। ठीक है, तो practice set एट में हम लोग क्या सीखेंगे, multiplication of integers. यहाँ पे मैं लिख दूँ क्या, multiplication of integers. ठीक है, इंटीजर्स का यहाँ पे हम लोग multiplication सीखेंगे। और जो आपका practice set नाइन है ना, उसमें हम क्या सीखेंगे, division of integers. ठीक है, तो अभी हम लोग करने वाले हैं आपका practice set एट, यानी हम क्या सीखने वाले हैं, multiplication of integers. और डिवीजन हम कब सीखेंगे, जब practice set नाइन के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे ना, तब जाके हम लोग देखेंगे division of integers. ओके, तो चलो फिर देखते हैं क्वेश्चन को। अभी क्वेश्चन देखने के भी पहले आपको कुछ और बातें बता देना चाहती हूँ, ठीक है, क्योंकि जब आपको ये बातें पता रहेंगी तभी आप ये क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाओगे। ठीक है, तो देखो बच्चों, इधर एकदम ध्यान से समझ लीजिए इसको, आप इसको नोट डाउन करके भी रख लेना। देखो माइनस इंटू माइनस क्या होता है बच्चों, माइनस इंटू माइनस प्लस होता है। ठीक है, फिर प्लस इंटू माइनस क्या होता है, माइनस। ओके, फिर माइनस इंटू प्लस क्या होता है, माइनस। उसके बाद देखो प्लस इंटू प्लस क्या होता है, प्लस होता है। एक बार फिर से बताती हूँ, ध्यान से समझ लीजिए और इसको नोट डाउन करके रख लीजिए। This is very important, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। अगर आपको ये पता रहेगा तभी आप यहाँ पे दिए गए क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हो। तो देखो बच्चों, माइनस इंटू माइनस, माइनस का मल्टीप्लाई माइनस में करोगे तो क्या आता है, प्लस आता है। माइनस इंटू माइनस प्लस, फिर प्लस इंटू प्लस करेंगे तो प्लस आता है। इसको याद रखना, ये दोनों को थोड़ा कंपेयर करके याद रखो। माइनस इंटू माइनस यानी दोनों के दोनों सेम साइन है ना, ये देखो माइनस इंटू माइनस यानी सेम साइन का सेम साइन में मल्टीप्लाई होगा तो क्या आता है, प्लस आता है। ठीक है, प्लस इंटू प्लस क्या होता है, प्लस होता है। फिर प्लस इंटू माइनस माइनस होता है, माइनस इंटू प्लस माइनस होता है। ठीक है, देखो प्लस इंटू माइनस माइनस और माइनस इंटू प्लस माइनस, याद हो गया ना आपको। चलो एक बार ऐसे आप बताइए क्या बताया था मैंने आपको? माइनस इंटू माइनस प्लस, फिर प्लस इंटू प्लस प्लस, फिर माइनस इंटू प्लस माइनस और plus into minus minus. Yes very good, बहुत अच्छा याद कर लिया ना। चलो फिर क्वेश्चंस देखते हैं। तो यहाँ पर देखिएगा बच्चों, हमें क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। ये सभी आपके integers दिए गए हैं। तो देखिए यहाँ पे क्या दिया है, minus five into minus seven, बराबर। तो आप एक काम करो, अभी साइन को मत देखना, पहले इधर देखो क्या है, फाइव और सेवन। तो फाइव सेवन से क्या होता है बच्चों, बोलो ज़रा, बोलो जोर से। फाइव सेवन से क्या होता है, थर्टी फाइव। तो यहाँ पे मैंने लिख दिया थर्टी फाइव, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या है माइनस, यहाँ पे क्या है माइनस, तो माइनस इंटू माइनस क्या होता है बोलना ज़रा, प्लस होता है। क्या होता है, प्लस। मतलब अगर माइनस फाइव का मल्टीप्लाई माइनस सेवन में किया जाएगा तो क्या आएगा, प्लस थर्टी फाइव, समझे। अब देखो यहाँ पे आपको ये प्लस लिख करके दिखाने की ज़रूरत है क्या, नहीं, क्योंकि कुछ नहीं रहता मतलब प्लस रहता है। तो यहाँ से आप लोग ये प्लस हटा दीजिए, बस यही हो गया जी आपका फाइनल आंसर। देख लो, बस ख़त्म, इतना ही था, इजी है ना। अब दूसरा वाला देखते हैं, ये इसका आंसर है, ठीक है। और दूसरा वाला देखते हैं, यहाँ पर देखो क्या है, माइनस नाइन इंटू सिक्स। तो माइनस को अभी भूल जाओ, पहले इन दोनों का मल्टीप्लाई करो। नाइन सिक्स का क्या होता है बच्चों, नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव, फिर हम्म, कितना होता है, नाइन फाइव ज़ा, यस फिफ्टी फोर, ठीक है। तो यहाँ पे हमने लिखा फिफ्टी फोर। अब बताओ प्लस में आंसर आएगा या फिर माइनस में। तो इधर देखो क्या है माइनस और इधर क्या है प्लस, यानी ये जो नाइन है ये किसमें है, माइनस में है। ये देखो नाइन किसमें है, माइनस में है, इंटू, और ये सिक्स किसमें है, प्लस में है। तो माइनस इंटू प्लस कितना होता है, माइनस इंटू प्लस क्या होता है, माइनस होता है, यानी कि ये जो आंसर आएगा वो किसमें होगा, माइनस में होगा। ओके, अगला देखिएगा नाइन इंटू माइनस फोर, तो नाइन इंटू फोर करेंगे तो कितना होता है, नाइन फोर से क्या होता है, थर्टी सिक्स होता है। यस, नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स, बराबर। अब माइनस का साइन आएगा कि प्लस का साइन आएगा, तो क्या है देखो ये प्लस में ये माइनस में है। सुनो, जो नाइन है आपका वो प्लस में है और ये माइनस में है, तो प्लस इंटू माइनस, देखो प्लस इंटू माइनस क्या होता है बच्चों, माइनस, यानी ये जो आपका आंसर आएगा वो किसमें आएगा, माइनस में आएगा, यानी कि nine into minus four which is equal to minus thirty six. Okay, clear है, समझे ना अच्छे से। चलो आगे चलते हैं, अगला वाला देखिएगा। यहाँ पे बताइए प्लस आएगा कि माइनस आएगा, तो इधर देखो ये प्लस में है ये माइनस में है, तो plus into minus minus eight seven से क्या होता है, आप मल्टीप्लाई करके बताओ, फिफ्टी सिक्स होता है ना। तो यहाँ पे हम लिख देंगे फिफ्टी सिक्स, यानी माइनस फिफ्टी सिक्स इसका आंसर आया। ओके, आगे देखो अभी one twenty four into one, अगर वन ट्वेंटी फोर का मल्टीप्लाई वन में करेंगे तो क्या आएगा, वन हंड्रेड एंड ट्वेंटी फोर। अब बताओ आंसर प्लस में आएगा कि माइनस में आएगा, तो minus into minus, minus into minus क्या होता है, प्लस होता है, यानी कि यहाँ पे आंसर आ जाएगा आपका प्लस में, प्लस one hundred and twenty four. फिर आगे देखिएगा minus twelve into minus seven, ठीक है, तो ट्वेल्व सेवन से क्या होता है बच्चों, मल्टीप्लाई करके देखो, एटी फोर, बराबर। तो यहाँ पे हमने लिखा है एटी फोर। ये देखो ये भी माइनस ये भी माइनस, तो माइनस इंटू माइनस क्या होता है, प्लस होता है। तो ये प्लस में आएगा, प्लस लिख करके दिखाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो ये हो गया जी आपका आंसर। अब अगला देखिएगा, यहाँ पे सिक्सटी थ्री इंटू सेवन करेंगे तो कितना आएगा, सेवन थ्री सा क्या होता है और ट्वेंटी वन, टू आया, सेवन सिक्स सा क्या होता है, तो सिक्स सिक्स सा थर्टी सिक्स, सिक्स सेवन सा फोर्टी टू, फोर्टी टू और टू कितना आएगा, फोर्टी फोर, बराबर। अच्छा माइनस की प्लस, तो देखो ये भी माइनस ये भी माइनस, तो माइनस इंटू माइनस क्या होता है बच्चों, प्लस होता है, मतलब इसका आंसर क्या आएगा, plus four hundred and forty one, okay. आगे देखते हैं, देखो माइनस सेवन इंटू फिफ्टीन, तो फिफ्टीन सेवन सा क्या होता है, फिफ्टीन सेवन सा होता है, मल्टीप्लाई करके देख लेते हैं ना, सेवन फाइव सा थर्टी फाइव, थ्री आ गया, सेवन वन हाँ एक सौ पाँच होता है, ठीक है, वन हंड्रेड एंड फाइव, बराबर। अब देखो इधर माइनस है ये प्लस है, यहाँ पे कुछ नहीं यानी प्लस है, तो माइनस प्लस कितना होता है, देखो minus plus minus into plus क्या होता है, माइनस, मतलब यहाँ पे जो आंसर आएगा वो किसमें आएगा, तो माइनस में आएगा, ठीक है। तो देख लीजिए यहाँ पे जो आपका Practice Set 8 है ना वो कंप्लीट हुआ, बस इतना सा ही है, बिल्कुल भी डिफिकल्ट नहीं है, it's very easy, बहुत ही सिंपल है। अगर आप लोग इसको ट्राई करोगे खुद से सॉल्व करने के, आपको हंड्रेड परसेंट गारंटी है, आपको आंसर गलत मिल ही नहीं सकता। मल्टीप्लाई करना तो आपने बचपन से सीखा है ना, पहले से आपको मल्टीप्लाई करना आता है, बस यहाँ पे नया क्या है तो ये माइनस प्लस का, तो मैंने आपको बताया ना माइनस इंटू माइनस प्लस, ठीक है, plus into minus minus, minus into plus minus और plus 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 into plus plus होता है, ठीक है। तो इसको आप लोग नोट डाउन कर लीजिए और फिर बस यही इंपॉर्टेंट है, इसको नोट डाउन कर लो। और यहाँ पे आपका Practice Set 8 कंप्लीट हुआ। यहाँ पे हमने क्या सीखा, multiplication of integers. अभी जो आपका अगला Practice Set है उसमें हम क्या सीखेंगे, division of integers, ठीक है। तो चलो बच्चों अभी मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में Practice Set 9 के साथ।